उत्तराखंड के उधम सिंह नगर में सुल्तानपुर पट्टी चौकी पुलिस ने एक महिला को प्रतिबंधित 75 नशीले इंजेक्शन के साथ गिरफ्तार किया है। पुलिस ने महिला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर उसे न्यायालय भेज दिया है। बता दें कि उधम सिंह नगर में नशे का कारोबार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जो युवाओं को अपनी गिरफ्त में ले रहा है। नशे की गिरफ्त में आकर युवा अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं तो वहीं देश का भविष्य भी अंधकार में जाता जा रहा है। नशे पर अंकुश लगाने के लिए उधम सिंह नगर पुलिस लगातार कार्यवाही कर रही है। इसी के चलते सुल्तानपुर पट्टी चौकी पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली कि आदर्श नगर की गड्ढा कॉलोनी में एक महिला नशीले इंजेक्शन बेचने का काम कर रही है। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने छापेमारी करते हुए एक महिला को पिचहत्तर नशीले इंजेक्शन के साथ गिरफ्तार किया। पुलिस की पूछताछ में पकड़ी गई महिला ने अपना नाम रेहाना बेगम बताया है। पुलिस ने महिला का मेडिकल परीक्षण कराकर उसे न्यायालय भेज दिया है। इस दौरान सीओ भूपेंद्र सिंह भंडारी ने बताया कि नशे के खिलाफ पुलिस का अभियान चल रहा है। इसी के चलते पुलिस ने महिला को गिरफ्तार किया है। उन्होंने कहा कि नशे के कारोबार को किसी भी कीमत पर पनपने नहीं दिया जाएगा।
देखिए, ये अभियान यहाँ पर हमारा चल रहा है, जो नव नई वाली जनरेशन है, इन लोगों पर ये अवैध तरीके से जो इस प्रकार के इंजेक्शन आदि कर रहे हैं तो छोटे बच्चों को जो है ये ख़राब कर रहे हैं और जिनमें बच्चों की आदत अगर ये पड़ जा रही है इसकी तो ये बहुत ही ज़्यादा जो है आगे के लिए उनके जीवन के लिए खतरा बना हुआ है। तो इसी के अनुसार पर हमारे समय समय पर जो अभियान चलाए जा रहे हैं, कल एक रिहाना बेगम नाम की एक लेडीज़ है, ये गड्ढा कॉलोनी सुल्तानपुर पट्टी में, तो उसके घर से अवैध तौर पर जो है सेवेंटी फाइव ये जहरीले इंजेक्शन पाए गए हैं, जिसको जो है गिरफ्तार कर लिया गया है और आगे की वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।